The French Revolution. French Revolution की शुरुआत हुई 14 जुलाई 1789 के एक इंसिडेंट के साथ, जो कि था storm of Bastille. 14 जुलाई 1789 के इस इंसिडेंट के साथ ही सीरीज ऑफ इवेंट्स की शुरुआत हो गई, जिसे हम French Revolution कहते हैं। हुआ कुछ ऐसा कि बैस्टिल, जो कि एक प्रिजन था, स्टेट प्रिजन, जिस पे बहुत सारे लोगों ने हमला कर दिया, क्योंकि लोग इसे मोनार्कियल सिंबल मानते थे, डिक्टेटोरियल सिंबल। अब क्वेश्चन ये आता है कि French Revolution क्यों हुआ, French Revolution की शुरुआत क्यों हुई। एटीन्थ सेंचुरी के ड्यूरेशन में फ्रांस की सोसाइटी तीन पार्ट्स में डिवाइडेड थी। First estate, second estate, third estate. The clergy, the nobility, the commons. Clergy में वो लोग जो चर्चेस से बिलोंग करते थे, नोबिलिटी में किंग, उसके फैमिली मेंबर्स और ऑफिशियल्स, बाकी सभी थर्ड स्टेट में। First estate the clergy, churches से बिलोंग करने वाले लोग और associates, the people who were associated with the churches. Second estate the nobility, king, उसके family members, big officials, big administrators second estate में आते थे, जिसे नोबिलिटी कहा जाता था। Third estate the commons. Commons में बाकी सभी nearly 95% of people belong to third estate. तो ऐसी थी फ्रांस की सोसाइटी। फर्स्ट स्टेट को बहुत सारी पावर्स थी, टैक्स इंपोजिशन की पावर भी। टाइथ नाम का एक टैक्स फर्स्ट स्टेट लगाता था, जो वन टेंथ होता था टोटल एग्रीकल्चर प्रोडक्शन का। इसके अलावा स्टेट को डायरेक्टली एक टैक्स पे किया जाता था, जिसे टैली बोला जाता था। तो कई टाइप के टैक्सेस लगाए जाते थे। शुरुआत होती है 1774 में, जब लुइस सिक्सटीन्थ राजा बना। लुइस सिक्सटीन्थ बिलोंग करता था बर्बन डायनेस्टी से। He was only 20 years old और उसकी शादी हुई ऑस्ट्रियन प्रिंसेस मैरी एंटोनेट से। लुइस सिक्सटीन जब राजा बना तो फ्रांस फाइनेंशियल क्राइसिस फेस कर रहा था। 2 बिलियन लिवरेज के डेप्ट में था फ्रांस। लिवरी उस ड्यूरेशन में फ्रांस की करेंसी थी।
फ्रांस के लोग भूखमरी, हंगर, पॉवर्टी का सामना कर रहे थे। 23 मिलियन से 28 मिलियन पॉपुलेशन हो गई थी फ्रांस की 1789 में। फूड ग्रेन्स की शॉर्टेज हो गई, सप्लाई हो नहीं पा रही थी। फ्रांस के लोग इस सिचुएशन को फेस कर रहे थे और ये सिचुएशन थी सबसिस्टेंस क्राइसिस की। सबसिस्टेंस क्राइसिस क्या होती है? एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसी एक्सट्रीम पॉवर्टी की सिचुएशन जब लोगों का लिवलीहुड डेंजर्ड हो जाए, एंडेंजर्ड हो जाए। इस सारी सिचुएशन में मिडिल क्लास ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया फ्रांस की सोसाइटी को जगाने में। क्लर्जी और नोबिलिटी को बहुत सारे प्रिविलेजेस थे। टैक्स सिस्टम में क्लर्जी और नोबिलिटी को कोई टैक्स नहीं पे करना होता था। सारे टैक्स सिर्फ थर्ड स्टेट बियर करता था, सारे टैक्सेस। एटीन सेंचुरी के ड्यूरेशन में लोग एक्सट्रीम पॉवर्टी को फेस कर रहे थे फ्रांस के अंदर। डिफिकल्टीज बहुत ज़्यादा थी। लुइस सिक्सटीन्थ को अपनी गवर्नमेंट की नीड को मेंटेन करने के लिए टैक्सेस को बढ़ाना था, लेकिन राजा के पास टैक्स को बढ़ाने का अधिकार पूरे रूप से नहीं था। कोई नया टैक्स अगर इंट्रोड्यूस करना हो तो स्टेट जनरल की परमिशन रिक्वायर्ड थी। अभी स्टेट जनरल क्या था? States general, state general was a political body of all the three states. तीनों स्टेट्स को मिला के एक पॉलिटिकल बॉडी थी, सेंट्रल लेजिस्लेटिव बॉडी, जिसको स्टेट्स जनरल बोला जाता था फ्रांस में। स्टेट्स जनरल की मीटिंग को बुलाने का जो पावर थी वो सिर्फ राजा के पास थी। इसीलिए last time meeting was called in 1614, इतने टाइम पहले। क्योंकि राजा को नए टैक्स इंट्रोड्यूस करने थे तो मीटिंग को तो बुलाना ही था स्टेट जनरल की, इसीलिए फिफ्थ मई 1789 को लुइस सिक्सटीन्थ ने स्टेट्स जनरल की मीटिंग को कॉल किया नए टैक्सेस को पास करने के लिए। First state and second states के रिप्रेजेंटेटिव जो थे 300 थे ईच। 600 मेंबर्स बिलोंग करते थे थर्ड स्टेट से। First and second state representatives front rows में बैठे थे, लेकिन थर्ड स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स को खड़ा रखा गया, वो भी पीछे की तरफ। फिफ्थ मई 1789 की स्टेट जनरल की इस मीटिंग में हर स्टेट के पास में एक वोट था, means first state, second state, third state, तीनों के पास एक एक वोट। लेकिन थर्ड स्टेट के मेंबर्स ने डिमांड की कि मेंबर्स की संख्या के अकॉर्डिंग वोटिंग राइट मिले। बहुत सारे फिलोसोफर्स की भी यही डिमांड थी कि स्टेट्स जनरल में इक्वालिटी के लिए हर किसी मेंबर्स के पास इक्वल वोटिंग राइट होना चाहिए। रोशो ने अपनी बुक सोशल कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा ही बोला था।
लेकिन अब टाइम आ चुका था। The members of third estate saw that estate general oppressive है, इसलिए उन्होंने डिमांड की और उनकी डिमांड को एक्सेप्ट नहीं किया गया। इसीलिए ट्वेंटी जून 1789 को वर्सलीज के एक इंडोर टेनिस कोर्ट में वो सब लोग जमा हो गए और वहां पे उन्होंने एक ओथ ली कि हम यहां से तब तक नहीं हटेंगे जब तक हम एक नया कॉन्स्टिट्यूशन न बना लें। और उन्होंने अपने आप को नेशनल असेंबली डिक्लेयर कर दिया। उन्होंने कहा स्टेट जनरल रियल रिप्रेजेंटेटिव नहीं है फ्रेंच पीपल का, हम हैं नेशनल असेंबली। और उन्होंने अपने आप को अनाउंस किया we are the national assembly. और ये जो फेमस इंसिडेंट था इसी को बोला जाता है टेनिस कोर्ट ओथ। पूरे कंट्री साइड में रिवॉल्ट स्टार्ट हो गए। लोगों ने चेटॉक्स, मैनॉर्स इन पर हमला करना स्टार्ट कर दिया। जहां पे ऑफिशियल्स रहते थे उनके घरों को हमला करना स्टार्ट कर दिया। चैटॉक्स और मैनोर्स क्या होते थे? सबसे पहले जो रेजिडेंस जो रेजिडेंस होते थे किंग और नोबलमैन के, उनको बोला जाता था chateaux, castles type residence. Manors जो लॉर्ड्स और किंग्स ऑफिशियल्स होते थे उनके सारी लैंड, उनके कैसल्स, उनके रेजिडेंस, उनको बोला जाता था मैनोर्स। लुइस सिक्सटींथ को अल्टीमेटली एक्सेप्ट करना पड़ा नेशनल असेंबली की एक्सेप्टेंस को, और उसने ये एक्सेप्ट किया कि अब नेशनल असेंबली एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी। फोर्थ अगस्त 1789 को एक ऑर्डर पास किया गया जिसमें फ्यूडल सिस्टम को अबॉलिश कर दिया गया, टाइथ जो टैक्स था उसको अबॉलिश कर दिया गया। नेशनल असेंबली ने 1791 में अपना कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट तैयार कर लिया। इस कॉन्स्टिट्यूशन का मेन एम यही था कि राजा की पावर को लिमिट किया जाए। इस नए कॉन्स्टिट्यूशन में पावर्स को डिवाइड कर दिया गया इंस्टीट्यूशंस में, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, तीन इंस्टीट्यूशन सेपरेटली बनाए गए। नए कॉन्स्टिट्यूशन में ज़्यादातर पावर जो है वो नेशनल असेंबली को दी गई। National assembly was indirectly elected. National assembly में इलेक्शन के लिए 50,000 मैन का एक इलेक्टोर बनाया जाएगा और इन इलेक्टोर्स को एक्टिव सिटीजन्स इलेक्ट करेंगे। एक्टिव सिटीजन्स कौन थे? Only man those who were about 25 years age और जो रेगुलर टैक्सेस पे करते थे at least 3 days of a labourer's wages, higher जो टैक्सेस पे करते थे वो एक्टिव सिटीजन्स थे। पैसिव सिटीजन्स में बाकी सभी women, children, youth below 25 and they did not have any kind of voting rights, उनके पास कोई वोटिंग राइट्स नहीं थे। तो इस तरीके का कुछ मैकेनिज्म बनाया गया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791 फ्रांस। फ्रांस के अंदर इस तरीके का मैकेनिज्म बनाया गया जिसमें नेशनल असेंबली के पास ज्यादातर पावर थी और फ्रांस कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बना। Declaration of the rights of man वो भी कॉन्स्टिट्यूशन में डाले गए जिसमें मैन के बहुत सारे राइट्स डिफाइन किए गए। फ्रांस बना कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की।
लेकिन चीज़ें अभी भी फ्रांस के अंदर कुछ सही नहीं थी। फ्रांस के जो सिचुएशंस हैं वो भी धीरे धीरे खराब हो रही थी। ऐसा माना गया कि लुइस सिक्सटीन्थ ने सीक्रेट एग्रीमेंट्स कर ली हैं प्रशिया के साथ में, जो आज का जर्मनी है, और नेबरिंग कंट्रीज के साथ में मोनार्की को दोबारा एस्टेब्लिश करने के लिए। नेशनल असेंबली ने 1792 में ये वोट किया और वॉर डिक्लेयर कर दी against Prussia. Thousands of volunteers अलग अलग इलाकों से उन्होंने मार्च करना स्टार्ट कर दिया पेरिस की तरफ। सॉन्ग गाते थे वो पैट्रियोटिक अलग अलग, और इस वॉर को ऐसा देखा गया कि ये वॉर है अगेंस्ट किंग, अगेंस्ट एरिस्टोक्रेसी, जो बड़ी क्लास थी उसके खिलाफ। लोगों ने मर्सली सॉन्ग, जो कि रॉजर डे ले आइजल ने कंपोज किया था, जो कि बाद में फ्रांस का नेशनल एंथम बना, ये गाया। मर्सलीज अभी फ्रांस का नेशनल एंथम है, जिसने लोगों को पैट्रियटिज्म, देशभक्ति की भावना जगाई। रिवोल्यूशनरी वॉर्स जो थी, इसकी वजह से इकोनॉमिक डिफिकल्टीज और बढ़ी। कई सारे पॉलिटिकल क्लब्स फ्रांस के अंदर बनना स्टार्ट हो गए, जिसमें लोग उनके मेंबर्स बनते थे, और इन्हीं में से एक फेमस क्लब था जैकोबिन्स। अब हम बात करेंगे जैकोबिन्स के बारे में। जैकोबिन्स कौन थे? जैकोबिन्स जैकोबिन बहुत पॉपुलर क्लब था फ्रांस के अंदर इसी ड्यूरेशन में। जैकोबिन्स के लीडर मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर, जो कि उस ड्यूरेशन में जैकोबिन क्लब के लीडर थे, उनकी अपनी फिलॉसफी, अपने आइडियल्स थे। जैकोबिन क्लब के मेंबर्स जो थे, दूसरों से अपने आप को अलग दिखने के लिए without knee breeches type clothes जो थे वो पहनते थे, और ताकि वो दूसरों से अलग लगे, और उनको सांस क्लटिस के नाम से जाना जाता था। This means without knee breeches. बहुत बड़ा पार्ट सोसाइटी का जैकोबिन्स को सपोर्ट करता था और वो बहुत पॉपुलर क्लब बन गया था फ्रांस के अंदर। लोगों को बहुत डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ रहा था, इसीलिए 1792 में जैकोबिन्स ने एक रिबेलियन का सोचा और टेंथ ऑफ अगस्त 1792 को पैलेस ऑफ टुलरीज, जो राजा का घर था, वहां पे हमला कर दिया गया जैकोबिन्स मेंबर्स के द्वारा। राजा को एक तरीके से होस्टेज बना लिया गया, राजा की फैमिली को हॉस्टेज बना लिया गया। नेशनल असेंबली ने बाद में पूरी रॉयल फैमिली को इम्प्रिजन कर दिया और इलेक्शंस करवाए गए फिर, जिसमें 21 इयर्स से जितने भी मैन हैं उनको वोटिंग राइट मिल गया। अब जो था नई इलेक्टेड बॉडी होगी उसको कन्वेंशन के नाम से जाना जाएगा। 21 सितंबर 1792 को फ्रांस के अंदर मोनार्की को अबॉलिश कर दिया, फ्रांस रिपब्लिक बन गया। इसके बाद में राजा जो लुइस सिक्सटीन था उसको एग्जीक्यूट कर दिया गया 21 जनवरी 1793 को। कहां पे? पब्लिकली, प्लेस दे ले कॉनकॉर्ड में पब्लिकली एग्जीक्यूट किया गया। अब स्टार्ट होता है एक पीरियड रेन ऑफ टेरर का, जो कि था 1793 से लेके 94 के बीच में। जैकोबिन्स इस ड्यूरेशन में पावर में आ चुके थे। जैकोबिन्स का जो लीडर था मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर, उसने सीवियर कंट्रोल एंड पनिशमेंट की पॉलिसी अडॉप्ट की।
इसके खिलाफ, उसकी आइडियोलॉजी के खिलाफ जो भी होता था उसको बिहेड कर दिया जाता था, ग्लिटनाइड कर दिया जाता था। अब ये गिलोटिन डिवाइस क्या थी? द गिलोटिन, गिलोटिन एक डिवाइस थी जो दो पोल्स के बीच में ब्लेड्स होती थी, उससे लोगों को बिहेड किया जाता था, उनका सिर कलम किया जाता था। ये डॉक्टर गिलोटिन ने इन्वेंट की थी, इसलिए इसको गिलोटिन डिवाइस के नाम से जाना जाता है। आ, कई सारे प्रोविजंस जैकोबिन्स की गवर्नमेंट में किए गए, जैसे मैक्सिमम सीलिंग कर दी गई वेजेस पे, मजदूरी कितनी मिलेगी, प्राइसेस फिक्स कर दी गई, मीट एंड ब्रेड को राशन कर दिया गया, उनकी प्राइसेस फिक्स कर दी गई ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिले। ग्रेन्स की प्राइसेस, फूड ग्रेन्स की प्राइसेस फिक्स कर दी गई, स्लेवरी को अबॉलिश कर दिया गया फ्रेंच कॉलोनी से, चर्चेस को बंद कर दिया गया, उन चर्चेस को ऑफिसेज में कन्वर्ट कर दिया गया। सारे फ्रेंच मैन वुमेन उनको सिटियन, सिटियोनी, सिटीजन रेफर किया गया ताकि इक्वालिटी स्टैब्लिश हो। मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर अपनी पॉलिसी बहुत रिलेंटलेसली फॉलो करता था। इवन उसके सपोर्टर भी मॉडरेशन की डिमांड करने लगे, अपने सपोर्टर्स को भी वो बिहेड करता था। फाइनली रॉबेस्पियर को भी बिहेड कर दिया गया, गिलोटिनाइड कर दिया गया जुलाई 1794 को। जैकोबिन गवर्नमेंट के गिरने के साथ ही मिडिल क्लास के जो वेल्दियर लोग थे वो पावर में आ गए। एक डायरेक्टरी रूल स्टैब्लिश हुआ फ्रांस के अंदर। ये जो नया कॉन्स्टिट्यूशन फ्रांस में इंट्रोड्यूस किया गया इस ड्यूरेशन में, डायरेक्टरी रूल के ड्यूरेशन में, जिसमें voting rights non property person को डिनाई कर दिए गए। प्रोविजन किया गया कि टू लेजिस्लेटिव काउंसिल होंगी जो फाइव मेंबर डायरेक्टरी अपॉइंट करेगी। लेकिन कई बार ये डायरेक्टरी लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के बीच में क्लैश होता था, जिसके कारण पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो गई फ्रांस में दोबारा, और मिलिट्री डिक्टेटर का एक रास्ता पेव कर दिया गया। और एक मिलिट्री लीडर नेपोलियन बोनापार्ट, जो कि एक मिलिट्री कमांडर था, वो इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी में ऊपर उठा और पावर में आ गया। उसने अपने आप को 1804 में क्राउन एम्पीरियर घोषित कर दिया। नेपोलियन ने कई सारे रिफॉर्म्स किए फ्रांस के अंदर, एक यूनिफॉर्म सिस्टम स्टैब्लिश किया वेट एंड मेजरमेंट का। उसके अलावा प्राइवेट प्रॉपर्टी के प्रोटेक्शन के लिए उसने कई सारे रूल्स बनाए। उसने कई सारे कंट्रीज को इन्वेड करना स्टार्ट कर दिया यूरोप की, और उसने दोबारा स्लेवरी सिस्टम को रीइंट्रोड्यूस किया। हालांकि स्लेवरी फाइनली फ्रांस की के अंदर 1848 में अबॉलिश हुई। नेपोलियन बोनापार्ट, नेपोलियन ने कई सारी कंट्रीज को इन्वेड किया और जीता भी, बहुत सारा यूरोप का पार्ट उसने जीता। फाइनली नेपोलियन को हरा दिया गया बैटल ऑफ वाटरलू में 1815 में। जितने भी French Revolution के ड्यूरेशन में इवेंट्स हुए, इन सब का एक ही एम था, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी और फ्रीडम को स्टैब्लिश करना। यही पॉलिटिकल आइडियल्स थे। तो French Revolution series of events हैं जो एटीन सेंचुरी के ड्यूरेशन में फ्रांस में हुए, जिनका मेन इंटेंशन था कि किस तरीके से इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी और लिबर्टी स्टैब्लिश की जाए।